चलो, तो कीन्स के तीन मोटिव एक बार बताओ जरा क्या थे दोबारा से। ट्रांजैक्शन, प्रिकॉशनरी और स्पेक्यूलेटिव। ठीक है, तो स्पेक्यूलेटिव मोटिव जो है वो हम समझ तो गए, लेकिन अब बहुत सारे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उसी के आगे अब कंटिन्यू करते हैं। तो आप सबसे पहले स्टार डाल के अब लिखना, कुछ छोटी छोटी बातें मुझे सिखानी है। तो सबसे पहले स्टार पॉइंट डाल के लिखना है आपको, market rate of interest, market rate of interest. चलो, तो मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो क्या मतलब होता है, तो ये शब्द काफ़ी बार आएगा तो इसका मीनिंग लिखना है, तो एरो डाल के लिख लो। इसका मतलब होता है interest rate offered in market on cash deposit. ठीक है, ये एग्जैक्ट मीनिंग है। अब आज के बाद यही बोलना है हमेशा, या मतलब यही सोचना है। मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट का मतलब है कि बाजार आपको कितना ब्याज देगा आपकी नकद की जमा पूंजी पर। तो आप अपने जेब में पाँच सौ रुपये लेके बाजार गए, अब ये पाँच सौ रुपये बाजार में आप कहीं जमा करवाओगे, तो उस पाँच सौ रुपये को जमा करने पर, डिपॉजिट करने पर आपको कितना इंटरेस्ट मिलेगा, उसे बोलते हैं मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो जनरली ये कुछ भी हो सकता है, लेकिन हम क्योंकि हम तो भारतीय हैं तो हम लोग थोड़ा सा इसको बताओ, हम क्या मानते हैं, हम कहाँ पैसे जमा करते हैं? बैंक में। तो हम लोग अपना समझने के लिए मान लेते हैं कि हमारे लिए मार्केट में पैसा जमा करना मतलब कहाँ पैसा जमा करना, बैंक में, और वो भी बैंक में किस में, एफ डी में, क्योंकि हमारा सोच वही चल रही है मान लो। तो लेकिन एक्चुअल में इसका मतलब होता है मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट का कि जब आप अपना कैश मार्केट में कहीं डिपॉजिट करो और मार्केट आपको जो इंटरेस्ट रेट दे उसको बोलते हैं मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट। ठीक है जी, तो ये हो गया मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट। दूसरा टर्म है बॉन्ड। तो बॉन्ड तो खैर आपको पता है, लेकिन फिर भी दोबारा से एक ड्राइंग बना लो अगेन, है ना, वही छोटी सी ड्राइंग बना लो जस्ट रेफरेंस के लिए, क्योंकि ये सब बातें बाद में याद करने में, रिवाइज करने में हेल्प करेंगी। तो वही बात है कि कंपनी ने किसी से पैसा लिया, मतलब लोन लिया, और कंपनी बदले में उसको एक कागज़ का टुकड़ा देगी और उस कागज़ के टुकड़े पर ये लिखेगी कि मैं आपके पैसे पाँच साल बाद लौटाऊंगी और आपको इंटरेस्ट भी दूंगी, ऐसी कुछ भी लिख रहा हूँ, बारह परसेंट पर एनम, है ना। तो कंपनी रीपेमेंट की टर्म्स लिखेगी, ब्याज लिखेगी और इस कागज़ को इशू कर देगी। तो इस कागज़ को हम कह देते हैं बॉन्ड या डिबेंचर।
तो वो कीन्स ने नहीं बताया आक्षी जी, तो बाजार मतलब बस बाजार, अब कोई भी बाजार हो। तो इस कागज के टुकड़े को बोल देते हैं बॉन्ड। बाकी इस बॉन्ड के बारे में लिख लो, एक लाइन पता होनी चाहिए कि भाई it has market price just like shares, इसके भी मार्केट प्राइस होते हैं शेयर्स की तरह। और ब्रैकेट में लिख लो it is tradable, इसका भी ट्रेड होता है, मतलब इसको भी खरीदा बेचा जाता है। तो जैसे शेयर बाजार में शेयर की ट्रेडिंग होती है, शेयर खरीदते बेचते हैं, बिल्कुल उसी तरह बॉन्ड भी खरीदा बेचा जाता है और बॉन्ड के भी मार्केट प्राइस रोज चेंज होते रहते हैं। मतलब तो बॉन्ड भी मतलब नाम से बॉन्ड है, लेकिन आप मन में सोच सकते हो कि भाई ये भी शेयर की तरह ही है, जस्ट लाइक शेयर, ये भी खरीदे बेचे जाते हैं, ये भी ट्रेडेबल होते हैं। और बॉन्ड पर मिलने वाले रिटर्न्स बताओ दो, जरा देखें याद है कि नहीं, इंटरेस्ट पेमेंट्स और कैपिटल गेन, है ना। तो चलो वो तो खैर लिख ही लिया था, तो क्लियर हो गया बॉन्ड। उसके बाद अगला सितारा, अगले सितारे का नाम है current rate of interest, current rate of interest versus critical rate of interest. ये भी देखो दो शब्द हैं, सुनने में देखो कितने एक जैसे लग रहे हैं, लेकिन इनका दोनों का मतलब बहुत अलग है। पहला है करंट रेट ऑफ इंटरेस्ट और दूसरा है क्रिटिकल रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो करंट रेट ऑफ इंटरेस्ट का मतलब होता है, बड़ा बड़ा लिख लेना, एक्चुअल। तो बताओ फिलहाल क्या इंटरेस्ट चल रहा है बाजार में, एक्चुअल। तो सर हमें क्या पता, तो मैं ऐसे कुछ भी लिख रहा हूं मनगढ़ंत, मान लो सिक्स परसेंट। तो एक्चुअल का मतलब जो एक्चुअल है, जो अभी है, ठीक है, एक्चुअल मतलब जो अभी है एट प्रेजेंट, तो उसको बोलते हैं करंट रेट ऑफ इंटरेस्ट। लेकिन क्रिटिकल रेट ऑफ इंटरेस्ट बोलते हैं किसको, बड़ा बड़ा लिखना। क्रिटिकल रेट ऑफ इंटरेस्ट का मतलब होता है नॉर्मल। सर नॉर्मल, नॉर्मल का मतलब है मतलब जो होना चाहिए या जो नॉर्मली रहता है, मतलब वही नॉर्मल मतलब होना चाहिए लिख लो, तो वो कुछ भी हो सकता है। ऐसी मनगढ़ंत मतलब ऐसी लिख रहा हूँ, क्या पता साढ़े छः परसेंट हो नॉर्मल, या क्या पता साढ़े पाँच परसेंट हो, कुछ भी हो सकता है भाई नॉर्मल। तो तो ना मुझे नॉर्मल पता ना मुझे एक्चुअल पता, मैं भी आप ही की तरह अनजान हूँ, लेकिन बस हाँ ये पता है कि एक्चुअल वाले रेट को क्या बोलेंगे, करंट रेट ऑफ इंटरेस्ट, और नॉर्मल मतलब जो होना चाहिए नॉर्मली उसको क्या बोलते हैं, क्रिटिकल रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो पहले दोनों शब्द क्लियर हो गए। तो इसमें बहुत बड़ी एक थ्योरी बताई गई कीन्स के द्वारा, वो हमें लिखनी है अगले सितारे में। तो अगले सितारे में आप लिखो, तो इसमें पूरा एक ड्राइंग बनानी है। तो एक आदमी बनाना है, इस आदमी का नाम बताओ क्या है। इस आदमी का नाम है वेल्थ होल्डर, वेल्थ होल्डर, ठीक है, मतलब पूंजीपति, धन्ना सेठ, कुछ भी समझ लो, ठीक है, वेल्थ होल्डर। तो इसके पास बिलियंस ऑफ बिलियंस डॉलर्स पड़े हुए हैं तकिए के नीचे। तो हमें वेल्थ होल्डर की आपको सोच बताई जाएगी कि वेल्थ होल्डर्स क्या सोचते हैं। तो देखो इसमें दो कंडीशन है, मैं पहले एक मैं समझाऊंगा फिर अगली आपसे पूछूंगा, तो इसलिए पहली वाली ध्यान से समझनी है। तो लिखो, if current rate is greater than critical rate, इसको ब्लॉक बना लो। अब वेल्थ होल्डर देखो कैसे सोचता है, आपको अमीरों की स्कीम बताई जा रही है दक्ष, देखो अमीर आदमी कैसे सोचते हैं कि if current rate is greater than critical rate. तो एक बार रिवाइज करते हैं, करंट रेट कौन सा था? हाँ, जो एक्चुअल है, तो मान लो एक्चुअल है दस परसेंट, ठीक है, ऐसे लिख रहा हूं कुछ भी। और क्रिटिकल रेट कौन सा था? नॉर्मल, मतलब जो होना चाहिए, नॉर्मल जो होना चाहिए। तो वेल्थ होल्डर के हिसाब से मान लो नॉर्मल होना चाहिए छह परसेंट, ऐसे कुछ भी लिख रहा हूं, ठीक है। तो देखो पूंजीपति आदमी कैसे सोचते हैं, बड़े बड़े इन्वेस्टर्स कैसे सोचते हैं। तो सबसे पहले वो रेट देखते हैं कि आज बाजार में क्या रेट चल रहा है। तो उन्होंने देखा कि आज मार्केट में क्या रेट है, टेन परसेंट।
लेकिन उन्हें पता है, उनकी एक्सपेक्टेशन है कि आज नहीं तो कल ये कितना हो जाएगा, छह परसेंट। यानी कि नॉर्मली कितना रहता है रेट, छह परसेंट, लेकिन फिलहाल किसी रीजन की वजह से अभी एक्चुअल कितना चल रहा है, दस परसेंट। तो इनकी ये सोच है, लिखते हैं अभी सोच को जो मैंने बोला, मतलब इसको अब ब्रैकेट बनाकर लिखते हैं कि भाई वो क्या सोच रहा है। Then he expects the rate of interest to fall in future. तो पूंजीपति ये सोच रहा है कि आज नहीं तो कल कुछ समय में भविष्य के अंदर ये रेट कम होगा। तो सबसे पहले आप यहां तक हाँ बोलना, तब मैं आगे बढ़ूंगा। कि आप ऐसे सोचो कि भाई आज बाजार में एक्चुअल रेट कितना चल रहा है, दस परसेंट, ठीक है, कितना चल रहा है, दस परसेंट, लेकिन आप सोच रहे हो कि ये होना कितना चाहिए, छह परसेंट। तो आज नहीं तो कल आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो कि ये रेट्स क्या होंगे, कम होंगे, क्योंकि अभी चल रहा है दस, लेकिन आपके हिसाब से, आपकी सोच के हिसाब से नॉर्मल है छह, तो आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो कि इसका मतलब रेट क्या होंगे, कम हो जाएंगे। फिर आगे लिखो व्हेन, या ऐसे लिख लो, and when rate of interest falls, और जब रेट ऑफ इंटरेस्ट फॉल होता है, और जब रेट ऑफ इंटरेस्ट फॉल होता है तो पता है आपको मेन चीज जो मुझे सिखानी है, बॉन्ड प्राइसेस क्या होते हैं, हाँ इंक्रीज हो जाते हैं, राइज हो जाते हैं। तो ये आप बादल बना लो, तो इस बादल से एक इंटरप्रिटेशन बन गया, पहले वो लिखते हैं फिर इस पर गंभीर चर्चा करेंगे। बताओ, आप बताओ क्या इंटरप्रिटेशन बन गया? Very good, inverse relation, right. तो इस बादल से ये इंटरप्रिटेशन बन गया कि भाई इनवर्स रिलेशन है between interest rates and bond prices, ठीक है। तो खैर ये तो रट तो लेना ही लेना, ये रटना तो आपको है ही है बाय एनी केस, लेकिन फिर भी मैं समझाऊंगा practically out of the way जाकर, जो बातें किताब में नहीं दे रखी फिर भी मैं एक बार समझाऊंगा, अपनी कोशिश करूंगा। लेकिन ना भी समझ आए तो don't worry, रटना ज़रूर कि बॉन्ड प्राइजेस का और इंटरेस्ट रेट का कैसा रिलेशन होता है, इनवर्स रिलेशन होता है। लेकिन मैं फिर भी आपको समझाने की कोशिश कर लेता हूँ, तो आप ध्यान से सुनना अब क्यों होता है, ठीक है, उसका लॉजिक सुनना ध्यान से। <clears throat> मान लेते हैं कंपनी का एक बॉन्ड है, ठीक है, जिसमें मान लो साढ़े सात परसेंट इंटरेस्ट दे रखा है कंपनी ने कि भाई हम अपने सभी बॉन्ड होल्डर्स को कितना इंटरेस्ट देंगे, साढ़े सात परसेंट। तो बड़े ध्यान से सुनना। अब हमारे ऊपर के एग्जाम्पल में जो मार्केट का रेट है, जो अभी वैसे एक्चुअल कितना है, दस परसेंट, लेकिन देखो पूंजीपति की सोच बता रहे हैं, वेल्थ होल्डर्स की, उन्हें पता है कि ये दस परसेंट रेट जो है ये गिरते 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 कितना आ जाएगा, छह परसेंट। ऐसा वो सोच रहा है, हो कुछ भी वो तो मुझे भी नहीं पता ना उसे पता, लेकिन उसकी सोच क्या है कि ये टेन परसेंट रेट मार्केट का कितना हो जाएगा, छह परसेंट। तो अब आप ऐसे सोचो कि अगर आपके पास पैसा है या पूंजीपति के पास पैसा है या बहुत सारे दुनिया में जो लोग हैं उनके पास पैसा है, तो वो अब अपना पैसा वो अब अपना पैसा छह परसेंट इंटरेस्ट पे बैंक में देना पसंद करेंगे या वो अब अपना पैसा बॉन्ड पे इन्वेस्ट करना पसंद करेंगे, बॉन्ड में इन्वेस्ट करना पसंद करेंगे। तो इससे पता है क्या होता है, इससे जो पैसा है वो बॉन्ड की तरफ डाइवर्ट होना शुरू हो जाता है, जिस वजह से बॉन्ड्स खरीदने की डिमांड बढ़ती है। फिर सारे पूंजीपति बॉन्ड्स खरीदने आ जाते हैं, वॉरेन बफे साहब और बहुत सारे लोग, कि भाई बॉन्ड्स खरीदेंगे हम तो, क्योंकि बाजार में रेट कितना होने वाला है, छह। मान लो आप आपके एग्जांपल से समझाता हूं, मान लो आपको पता चले कि जमीन जो है वो उस पर इन्वेस्ट करने में रिटर्न कम मिलेगा और आपको अगर बिटकॉइन में इन्वेस्ट करना हो तो ज्यादा मिल रहा होगा, तो आप आप भी कहां पसंद करोगे इन्वेस्ट करना, जहां ज्यादा मिलेगा। तो जो वेल्थ होल्डर होता है उसको यह पता है कि अगर बाजार में इंटरेस्ट छह परसेंट मिलने वाला है तो वो अपना पैसा बाजार में लगाएगा कि बॉन्ड में लगा देगा, समझ रहे हो, बॉन्ड में लगा देगा। तो जब ज्यादा वेल्थ होल्डर्स बॉन्ड खरीदने की तरफ भागते हैं तो बॉन्ड की डिमांड बढ़नी शुरू होती है, और बॉन्ड की डिमांड बढ़ने की वजह से बॉन्ड के प्राइसेस क्या होंगे, बढ़ने लगते हैं। तो ये पूरा एक मतलब इकोनॉमिक चेन इफेक्ट चल रहा होता है। अब समझ आ गया तो बहुत अच्छी बात है, फिर तो आप भी वॉरेन बफे हो। नहीं समझ आया तो भी कोई टेंशन की बात नहीं है, जब बड़े होगे तो आ जाएगा, ठीक है। लेकिन समझ गए कि आखिर होता क्या है, पूंजीपति कैसे सोचता है। तो जब रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होता है ना, हमेशा ध्यान रखना बाजार में, बाजार में जब भी रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होंगे तो हमेशा बॉन्ड प्राइसेस बढ़ने शुरू हो जाएंगे। तो ये इकोनॉमिक साइकिल चल रही होती है। चलो ठीक है जी, अच्छा खैर, तो बॉन्ड प्राइसेस बढ़ गए, तो अब ये हटा देता हूं। अब बॉन्ड प्राइसेस तो बढ़ गए, अब क्या होगा, तो लिख लेते हैं करली ब्रैकेट बनाकर, so they will try to convert their cash holdings, they will try to convert their cash holdings into क्या, bonds, because because के आगे डैश डाल लो। तो जो पूंजीपति हैं वो अपने पैसे को किस में कन्वर्ट करना चाहेंगे, बॉन्ड्स में। और क्यों करना चाहेंगे लिख लो, दो रीज़न है जो आपको वैसे पता चल गए हैं, मैंने बताए हैं। पहला, हाँ, they can earn higher interest, एक तो उनको ज़्यादा इंटरेस्ट रेट मिलेगा वहाँ, है ना। उन्हें पता है कि बाजार में पैसा लगाया तो खाली छः परसेंट, बॉन्ड में लगा देंगे पैसा तो हर साल साढ़े सात परसेंट मिलेगा। तो इसीलिए वो बॉन्ड में अपना पैसा इन्वेस्ट करना शुरू करते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि they will earn higher interest rate. और दूसरा उन्हें यह भी पता है कि जब बॉन्ड प्राइस बढ़ेगा तो क्या भी बढ़ेगा उनका, they can expect capital gain. हाँ, मतलब they expect capital gain. तो वो इस एक्सपेक्टेशन में बॉन्ड में इन्वेस्ट करते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि बॉन्ड का प्राइस अगर बढ़ता रहेगा तो हमें कैपिटल गेन भी हो जाएगा, मतलब फ़ायदा भी हो जाएगा। तो इसीलिए जो पूंजीपति होता है वो बेसिकली बॉन्ड में पैसा इन्वेस्ट तब करता है जब उसको लगता है कि बाजार के रेट कम होने वाले। मतलब ये पूरी सोच पर डिपेंड करिए कहानी। तो एक बार रिपीट कर रहा हूं, पहले लिख लो चलो। <clears throat> So they will try to convert their cash holdings into bonds because they can earn higher interest rate और उनको एक्सपेक्ट होता है कैपिटल गेन। चलो तो एक बार दोबारा बता रहा हूं। <clears throat> तो पहले तो बताओ किस किस को समझ आ गया एक ही बार में, है कोई? मतलब आ गया समझ में पूरी कहानी, बट फिर भी एक बार रिपीट कर लेते हैं। तो आप ऐसे सोचो कि आपके पास बिलियन डॉलर्स पैसा रखा हुआ है और आपको ये लग रहा है, आपकी एक्सपेक्टेशन ये है, बस आप ऐसे सोचो कि आपकी एक्सपेक्टेशन ये है कि बाजार में रेट कम हो जाएगा। देखो ये लिखा, he expects the rate to fall. आपको लग रहा है कि बाजार में रेट कम हो जाएगा, तो बस आप सिंपल इतना सा लॉजिक लगाओ, जहां रेट कम हो जाएगा आप वहां इन्वेस्ट करना चाहोगे या बॉन्ड में करोगे? अब बॉन्ड में। तो बस इसीलिए पूंजीपति बॉन्ड में इन्वेस्ट करने का सोचता है, और जब ज्यादा लोग बॉन्ड में इन्वेस्ट करने का सोचते हैं तो इससे फिर बॉन्ड प्राइसेस क्या हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। बस, तो ये मतलब है। और कैपिटल गेन जो होता है, एक बच्चा पूछ रहा है कैपिटल गेन क्या होता है, तो कैपिटल गेन का मतलब है कि मान लो आपने खरीदा दस रुपए में और इसका मार्केट प्राइस हो गया बारह रुपए आपके खरीदने के बाद, तो कितना हो गया कैपिटल गेन? दो रुपए। तो कैपिटल गेन का मतलब है आपके खरीद के भाव के ऊपर जो भी बाजार के प्राइस हैं वो। तो समझ आ गया पहले इतना? चलो अब दूसरा आपसे पूछ के लिखेंगे। अब इसमें अगले सितारे में सब कुछ उल्टा करना है हमको, तो इसमें भी आपको वही आदमी बनाना है, इसका नाम है वेल्थ होल्डर। तो वॉरेन बफे साहब, ठीक है, बिलियन डॉलर्स तकिए के नीचे रखे हैं। अब इस बार लिखते हैं if current rate क्या है, less than critical rate. Interest rate मैंने बता दिया था ज्योति जी पहले सितारे में जो लिखवाया था। तो मान लो जी करंट रेट अभी एक्चुअल चल रहा है छह परसेंट, लेकिन पूंजीपति को लगता है कि नॉर्मल कितना होना चाहिए, दस परसेंट, मान लो उसको ये लगता है। तो सबसे पहले तो बताओ then, इसका मतलब वो क्या एक्सपेक्ट कर रहा है?
Sir, interest rate will rise in future.
हाँ, तो then he expects the rate of interest क्या
Will rise.
To rise. इसका मतलब वो ये एक्सपेक्ट कर रहा है कि भाई रेट अभी तो छह चल रहा है, लेकिन होना कितना चाहिए दस। तो इसका मतलब वो ये एक्सपेक्ट कर रहा है कि रेट बढ़ेगा, ब्याज दर बढ़ेंगी, वो ये एक्सपेक्ट कर रहा है in future. He expects the rate of interest to rise in future and when Rate of interest rises, और जब रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ता है Then bond price क्या हो जाएंगे, डिक्रीजेस, है ना।
Bond price decreases.
अब आपको रीजन पता ही है,
Inverse.
Inverse relation. तो then bond price falls. तो जब रेट ऑफ इंटरेस्ट राइज होगा तो बॉन्ड प्राइस फॉल हो जाएगा। ये आपको रीजन पता ही चल गया क्योंकि इनवर्स रिलेशन है। तो बताओ पूंजीपति क्या सोचेगा अब? सो सो
They will try to increase their cash holdings.
they will क्या करेंगे?
Increase their cash.
हाँ, मतलब इसको ऐसे लिखना है बस कि they will try to hold liquid cash, यानी अब वो अपना पैसा इन्वेस्ट फिलहाल बॉन्ड में नहीं करेंगे, वो अपना पैसा तकिए के नीचे ही रखे रहेंगे कि they will try to hold liquid liquid cash rather than bonds, यानी कि वो अब अपने पैसे को बॉन्ड्स में नहीं इन्वेस्ट करेंगे। तो कीन्स ने यही बताया था कि भाई जो पूंजीपति होता है ना वो बहुत चालू होता है, वो मार्केट रेट और बॉन्ड प्राइसेस को देखकर डिसीजन लेता है कि कब इन्वेस्ट करना है। पहले केस में इन्वेस्ट करना था और अब वो इन्वेस्ट नहीं करेगा, अब वो अपने पैसे को तकिए के नीचे रखेगा, कहेगा मैं बॉन्ड में इन्वेस्ट नहीं करने वाला। So they will try to hold liquid cash rather than bonds because, तो रीजन भी लिख लो, A loss of interest foregone is small, क्योंकि उसको जो इंटरेस्ट मिलने वाला था बॉन्ड पे वो बहुत कम है, ना के बराबर है, तो उसको वो सोचेगा क्या कोई बात नहीं। तो loss of interest foregone is small. दूसरा, अब बॉन्ड प्राइस कम हो रहे होंगे तो इसका मतलब they can avoid capital loss. अगर वो बॉन्ड में इन्वेस्ट कर देता ना तो पता है उसको क्या हो जाता, लॉस हो जाता। तो उसने अपने लॉस को बचा लिया इन्वेस्ट ना करके। कह रहा मैं क्यों इन्वेस्ट करूं, बॉन्ड प्राइस तो कम हो रहे हैं, तो किसी भी घटती हुई चीज में हम क्यों इन्वेस्ट करें। और तीसरा देखो वो क्या सोचते हैं, they can later buy bonds at lower prices. तो पूंजीपति और चालू होते हैं, कहते हैं जब बाद में सस्ते हो जाएंगे ना बॉन्ड्स और सस्ते हो जाएंगे तब खरीदेंगे, तो अभी क्यों खरीदना, अभी तो इनके प्राइस कम होंगे, तो अभी कम होने दो प्राइसेस को, जब बहुत कम हो जाएंगे मैं तब खरीदूंगा। तो ऐसे जो वेल्थ होल्डर्स होते हैं वो ये सोच कर डिसीजन लेते हैं मेनली। तो इसमें आपको बेसिकली वेल्थ होल्डर की सोच के बारे में बताया गया।
तो समझ आया वेल्थ होल्डर्स की कहानी? तो इन दोनों कहानियों को, बड़ी कहानियों को अब मैं एक बक्से के अंदर समअप कर देता हूं कि भाई अल्टीमेटली बस आप ये बक्सा भी अगर रिवाइज कर लोगे तो आपका काम हो जाएगा। तो इन दोनों बड़ी कहानियों को हम इस बॉक्स में समअप करके लिखते हैं कि भाई पूंजीपति कैसे डिसीजन लेता है, है ना, पूंजीपति का डिसीजन कैसे चल रहा है, बस ये बॉक्स याद रखते हैं। तो पहला लिख लो, करंट रेट is high. अगर मान लो करंट रेट हाई है, करंट रेट is high का मतलब हो गया कौन सा वाला केस, पहला वाला, है ना, पहला वाला केस ये रहा देखो, जिसमें करंट रेट क्या था, ज्यादा था। तो ऐसे में पूंजीपति बॉन्ड में इन्वेस्ट करना चाहता है, है ना, तो इसको लिखते हैं, इसको कहते हैं कि भाई low speculative demand for money, इसको कहते हैं low speculative demand for money, यानी कि वो अपने हाथों में पैसा कम रखना चाहेगा, है ना, वो अपने हाथों में पैसा कम रखना चाहेगा। पहले वाले केस में वो पैसा कहाँ रखता है, बॉन्ड्स में, तो वो अपने हाथों में पैसा कम रखना चाहेगा, स्पेकुलेटिव मनी अपने पास कम रखना चाहेगा। और दूसरा case, current rate is low, यानी कि सेकंड केस जिसमें करंट रेट आपका कम था, ये वाला जो आपने अभी अभी लिखा, जिसमें करंट रेट मान लो लो है, तो फिर वो अपना ज़्यादा पैसा कहाँ रखना चाहेगा, हाथों में, है ना, कि भाई बाद में इन्वेस्ट करूंगा, अभी नहीं करूंगा। तो इसका मतलब क्या बोल देंगे, high speculative demand for money. इसका मतलब वो ज़्यादा पैसे अपने हाथों में रखना चाहता है। तो high speculative demand for money, यानी कि वो ज़्यादा पैसे अपने हाथों में रखना चाहता है। तो आपका एग्जाम में क्वेश्चन इस पर दोनों में से आता है बेसिकली। तो इसको और ज़्यादा याद रखने के लिए हम क्या भी लिख सकते हैं, इनवर्स रिलेशन, बिल्कुल सही। तो आप सीधा सीधा ये भी याद रख सकते हो कि करंट रेट का और स्पेक्यूलेटिव Demand for Money का इनवर्स रिलेशन है भाइयों बहनों। तो अगर करंट रेट ज़्यादा होगा तो हम हाथों में कम पैसा रखना चाहेंगे, करंट रेट कम होगा तो हम हाथों में ज़्यादा पैसा रखना चाहेंगे।
ठीक है, तो करण भाई कह रहे हैं कि सर मज़ा आ गया। तो मज़ा इसलिए आ गया क्योंकि ये सब नई बातें थी जो आपको आज से पहले कभी नहीं पता थी, लेकिन ये सोच है वेल्थ होल्डर्स कैसे काम करते हैं दुनिया में, जो कीन्स ने हमें बताया। ठीक है, लिख लें यहां तक। चलो, तो अब इसका चित्र भी दिया गया है, एक डायग्राम भी दिया गया है कीन्स द्वारा, तो डायग्राम भी बनाते हैं जी। तो इसमें जैसे मैं बनाऊंगा ना डायग्राम वैसे ही बनाना, सुंदर सुंदर। तो इसमें दो डायग्राम बनाना आप, पहले में लिख लेना थोड़ी सी जगह छोड़ के इंडिविजुअल, और दूसरे में लिख लेना एग्रीगेट। ठीक है, और इसमें कीन्स भाई ने डायग्राम की हेडिंग भी दिलवा देता हूँ। इसमें हमें जो डायग्राम दिया है वो दिया है कीन्स भाई ने कि स्पेक्यूलेटिव Demand for Money कैसे काम करता है, मतलब स्पेक्यूलेटिव Demand for Money का डायग्राम दिया है। इंडिविजुअल्स के लिए अलग होता है, मतलब एक आदमी के लिए अलग होगा, लेकिन जब हम सारे आदमियों का टोटल कर देंगे और पूरी इकोनॉमी का एज अ होल पढ़ेंगे तो फिर वो मतलब एग्रीगेट डायग्राम ऊपर बना दूंगा। तो हमें दो डायग्राम बनाने हैं। तो पहले इंडिविजुअल का बना लेंगे कि भाई एक नॉर्मल इंडिविजुअल आदमी की स्पेक्यूलेटिव डिमांड कैसे होती है। चलो, तो एक्स एक्सिस पर क्या लिखेंगे बताओ, कौन बच्चा बताएगा? डिमांड। एक्स एक्सिस पर क्या डिनोट हो रहा है? डिमांड। और वाई एक्सिस पे आप लिख लेना इंटरेस्ट रेट। ठीक है, तो एक्स एक्सिस पर डिमांड लिख लेना, वाई एक्सिस पर इंटरेस्ट रेट। चलो तो बनाऊं अब मैं, तो पहले इंडिविजुअल का बनाए, तो सबने इतना बना लिया ढांचा, ठीक है। तो जैसे जैसे मैं बनाऊंगा वैसे वैसे बनाना। तो पहले एक बिंदी यहाँ बना लो, इसको नाम दे देते हैं आर सी। तो मान लो फिलहाल इंटरेस्ट रेट जो है उसको नाम दे दिया आर सी। फिर एक डॉटेड लाइन आगे ले जाओ और जहां मन करे उसको रोककर नीचे एक फुल लाइन बना दो।
और उस फुल लाइन को थोड़ा सा गाढ़ा कर दो, गाढ़ा, ठीक है। फिर आरसी के ऊपर थोड़ा दो उंगली ऊपर नाप के कहीं मार्क कर लो दूसरा रेट, इसको नाम दे देते हैं आर एन, आर एन. और आरसी से लेकर आर एन तक की जो दूरी है इसको भी गाढ़ा कर दो, गाढ़ा। तो थोड़ा सा मैं गाढ़ा जो है उसको और मतलब आकर्षक बनाने के लिए हल्का सा नीलापन भी उसमें ला रहा हूँ, गाढ़ेपन में। तो ये चित्र कुछ कुछ ऐसा है। तो कीन्स ने बोला कि जो इंडिविजुअल आदमी होता है उसकी स्पेक्यूलेटिव Demand for Money जो होती है उसके बारे में उसने ये बताया। तो समझाऊं अभी, पहले बन गया सबका, ठीक है। तो उसने बताया कि भाई आरसी मतलब हो गया एक तरह से करंट रेट, है ना। आरसी मतलब क्या हो गया, करंट रेट। तो अगर मान लो हमारा रेट, अब आप लिखना मत, मैं अभी इस आपका डायग्राम कंप्लीट हो गया, मैं इसमें जो भी खिचड़ी पकाऊं वो आप मत करना। तो कीन्स ने बोला कि मान लो हमारा जो फिलहाल रेट है वो आरसी से नीचे नीचे है कुछ भी, मतलब हमारा रेट कम चल रहा है, अगर कम है कम है कम है कुछ भी, तो हम एक पर्टिकुलर लेवल डिमांड करेंगे, है ना। हमारी स्पेकुलेटिव मनी की डिमांड कितनी है, देखो इस पॉइंट पर है। तो चाहे रेट आपका ये हो तब भी आप सेम डिमांड करोगे, चाहे ये हो तब भी सेम डिमांड करोगे, चाहे ये हो तब भी सेम डिमांड करोगे, चाहे ये हो तब भी सेम डिमांड करोगे। तो मतलब जब इंटरेस्ट रेट्स थोड़े कम रहेंगे, है ना, तो आपकी डिमांड कुछ होगी, स्पेकुलेटिव मनी की डिमांड आपकी कुछ होगी, कुछ पैसे आप तकिए के नीचे छुपा के रखोगे कि भाई ये मैं इन्वेस्ट करूंगा, आपकी स्पेकुलेटिव मनी की डिमांड कुछ होगी। लेकिन अब आगे ऑब्जर्व करना, जैसे ही रेट आरसी से अगर बढ़ गया, मान लो रेट यहां पहुंच गया जहां लाल एरो बना रहा हूं, या यहां पहुंच गया, या यहां पहुंच गया, या यहां पहुंच गया, या यहां पहुंच गया, कहीं भी पहुंच गया रेट, तो अब इन पॉइंटों पर आपकी डिमांड कितनी है स्पेकुलेटिव मनी की, जीरो एक तरह से। तो लाल वाले पॉइंटों पर, यानी कि अगर रेट्स ज्यादा हो रहे हैं तो आपकी स्पेकुलेटिव मनी की डिमांड कितनी डिनोट कर रहा है वो, जीरो एक तरह से। समझ रहे हो, जीरो को कैसे पॉइंट करोगे भाई? मान लो आपको जीरो का पॉइंट बनाना हो वाई पर, तो कहां बनेगा, वहीं तो बनेगा। तो समझ गए वो कैसा डायग्राम, डायग्राम क्या कहना चाह रहा है कि रेट अगर कम है, निचले स्तरों पर है, हरा कलर दिखा देता हूं, ये वाला हरे एरो, तो रेट्स अगर कम है तो तो आपकी कुछ ना कुछ स्पेकुलेटिव डिमांड होगी मनी की, लेकिन अगर रेट्स ज़्यादा हो गए लाल वाले एरो वाले एरियाओं में, तो आपकी स्पेकुलेटिव मनी की डिमांड मतलब ना के बराबर है, तो उसको जीरो दिखाया कीन्स ने कि जीरो हो जाएगी, ठीक है ना। तो ये मतलब प्रेजेंटेशन है, बाकी आपको डायग्राम तो बनाने को आएगा नहीं, तो इसलिए आप ज़्यादा चिंता मत करो। अच्छा, अब ये तो हो गया एक एक इंडिविजुअल का, लेकिन अगर हम पूरी इकोनॉमी की बात करते हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो इस पर इंपॉर्टेंट लिख लेना। तो कीन्स ने कहा कि जब हम पूरी इकोनॉमी का एज अ होल मतलब इस चीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं ना, तब कैसा बनता है डायग्राम, तो बनाइए, आइए जी। तो जैसे मैं बनाऊंगा वैसे बनाना है, ठीक है। वाई एक्सिस पर ऊपर कहीं पर बिंदी मार्क करनी है, और जो वाटर पार्क गए हो आप में से कितने बच्चे वाटर पार्क गए, उसमें ऊपर वाटर स्लाइड करिए जिसमें आपको ऊपर से छोड़ देते हैं, फिर आप नीचे जाते हो फिसलते हुए, तो वैसा स्लाइड बनाना है आपको, ठीक। तो लाल रंग की बिंदी बनाकर एक डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व कह सकते हो आप economics की भाषा में, वो बनाना है। तो इसमें देखो जी क्या है, अगर मान लो रेट है आर वन, तो आपकी डिमांड कितनी है, थोड़ी सी एम वन। आपकी मनी की डिमांड कितनी है, थोड़ी सी एम वन। अब रेट कम हो गया, रेट मान लो हो गया are to, तो अब आपकी मनी की डिमांड कितनी है, थोड़ी सी बढ़ गई, मान लो एम टू। उसके बाद मान लो रेट और कम हो गया, तो मनी की डिमांड क्या हो जाएगी, बोलो समझ रहे हो बात को, मनी की डिमांड और क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, मान लो एम थ्री। भाई पॉइंट समझ आया? लेकिन अब आगे देखना इस चित्र की खूबसूरती। अगर रेट are three से भी नीचे कर देता हूं, इसको फिर आर जीरो नाम दे देता हूं, चलो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए। तो अगर रेट मान लो आर जीरो से भी नीचे कर देता हूं, तो ध्यान से देखना, करके दिखा रहा हूं सिर्फ, तो क्या होगा मनी की डिमांड, मतलब कहीं डिमांड कर्व पे टच ही नहीं हो पा रही। तो आर जीरो जो रेट होता है ना, वो एक ऐसा लोएस्ट रेट हो जाता है जहां पर पहुंचकर इंडिविजुअल बस अब मतलब इनडिफरेंट हो गया, यानी कि अब वो डिमांड एम थ्री भी कर सकता है, और अब जो उसका डिमांड कर्व है वो ऑलमोस्ट देखो पैरेलल हो गया। थोड़ा गाढ़ा कर दो इसको, देख रहे हो, लास्ट के इस काले गाढ़ेपन को अगर आप ऑब्जर्व करो तो क्या ये आपको पैरेलल नहीं लग रहा एक्स एक्सिस के? मतलब वो इतना ज्यादा पैरेलल हो गया कि अब डिमांड are zero level पर ही मतलब और आगे भी हो सकती है, और आगे भी हो सकती है, और और आगे भी हो सकती है, मतलब वो पैरेलल हो चुका है कर्व। तो अंतिम क्षणों में तो जो इसीलिए मैंने कहा था वाटर पार्क के झूले में जो गया होगा उसको पता होगा एंड में क्या हो जाता है, वो झूला बिल्कुल फ्लैट हो जाता है ना, तब थोड़ी ना उसमें स्लोप बचता है। स्लोप कहाँ होता है? सबसे ऊपर, जब फुल फोर्स से वेलोसिटी से आप नीचे गिरते हो। लेकिन जब बिल्कुल एंड पर पहुंचते हो तो उस समय वो झूला कैसा हो रहा होता है? फ्लैट हो जाता है। तो लास्ट में स्लोप खत्म हो चुका होता है। तो इस कर्व में ये खूबसूरती आपको बनानी है कि लास्ट में स्लोप जीरो करना है आपको, वाकई में लास्ट में आपको स्लोप क्या करना है? जीरो करना है, और बिल्कुल वो सीधा होना चाहिए। तो उसको थोड़ा सा गाढ़ा कर दो, और एम थ्री और एम फोर जो मैंने मार्क करे वो भी आप दिखा दो। तो ये इसकी खूबसूरती है इस कर्व की कि लास्ट में ये इसका स्लोप खत्म हो जाता है, इसका स्लोप खत्म हो चुका और ये बिल्कुल पैरेलल टू एक्स एक्सिस है। तो इसका मतलब ये है कि आर जीरो रेट के नीचे अब मतलब अगर हो भी गया तो हम पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मतलब ये हमारी बस लास्ट वो रेट है जहां तक हम डिसीजंस ले रहे हैं कम ज्यादा करने का। इससे कम हुआ तो अब हम पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, अब हम उतने ही के उतने रहेंगे, या अब हम इनडिफरेंट हो चुके हैं, हम मतलब एक ट्रैप में फंस चुके हैं। इसको एक ट्रैप बोला जाता है इस एरिया को। तो कौन बच्चा बताएगा? <clears throat> तो ये सी बी एस ई में नहीं पढ़ाते लेकिन I S C में पढ़ाते हैं। तो कोई है I S C board का बच्चा? नहीं है, तो सब नकली हैं। ठीक है, तो इस ट्रैप को बोलते हैं, मार्क कर लेना, ये इंपॉर्टेंट है। इस ट्रैप को बोलते हैं लिक्विडिटी ट्रैप। इस ट्रैप को बोलते हैं लिक्विडिटी ट्रैप। तो लिक्विडिटी ट्रैप के बारे में थोड़ा सा हम लिखेंगे कि भाई आखिर ये लिक्विडिटी ट्रैप है क्या। लेकिन पहले आप अपना डायग्राम बना लो, पहले तो एक बार चेक कर लो डायग्राम बन गया सबका। तो अपने पड़ोसी का चेक कर लेना, लास्ट में स्लोप जीरो होना चाहिए, लास्ट में वो फ्लैट हो जाएगा। तो इसको बोलते हैं हम लिक्विडिटी ट्रैप। तो चलो आगे बन गया, ठीक है। तो अब इसी स्टार को लिखना है हमें, तो फिर कीन्स की बात मतलब खत्म होगी। तो इस स्टार का नाम है लिक्विडिटी ट्रैप।
ठीक है, बाकी ब्रैकेट में लिख लेना। और इसको इनइफेक्टिव मॉनेटरी पॉलिसी भी कहते हैं, इनइफेक्टिव मॉनेटरी पॉलिसी। ठीक है, तो एक बड़ी अच्छी इंटरेस्टिंग स्टोरी सुनाता हूं आपको, उससे आपको समझ आएगा कि प्रैक्टिकली क्या हुआ था। अभी एक जापान की आपको बात बताऊंगा। <clears throat> तो आप इसमें पहले ऐसे लिखो, आरबीआई एरो डाल के लिखना, follows expansionary monetary policy, monetary policy. लेकिन मॉनेटरी पॉलिसी कौन सी वाली? एक्सपेंशनरी। तो पहले थोड़ा सा इसके बारे में बता देता हूँ, तो तो हल्का सा बीच में आउट ऑफ कंटेक्स्ट जा रहा हूँ, लेकिन ये बताना पड़ेगा ना कि भाई एक्सपेंशनरी मॉनेटरी पॉलिसी किसे कहते हैं। तो भाइयों बहनों, जब आप क्लास ट्वेल्थ में थे तो शायद आपने पढ़ा होगा कि जो आरबीआई होता है वो मनी सप्लाई को बढ़ा भी सकता है इकोनॉमी में और घटा भी सकता है। तो जब आरबीआई घटाता है पैसे तब हम कहते हैं कॉन्ट्रैक्शनरी मॉनेटरी पॉलिसी, लेकिन जब वो पैसा बढ़ाता है इकोनॉमी में, मनी सप्लाई इंक्रीज करता है इकोनॉमी में, तब हम क्या बोलते हैं? Expansionary monetary policy. अब उसमें एक पॉइंट होता था ओपन मार्केट ऑपरेशंस, याद है जी? ठीक है, तो देखते हैं किसको याद है, लिख लो आप भी बादल में। तो अगर आरबीआई को पैसा बढ़ाना है मार्केट में तो याद करो क्लास ट्वेल्थ कि ओपन मार्केट ऑपरेशंस के तहत आरबीआई बताओ क्या करेगा ताकि मनी सप्लाई बढ़े? क्या करेगा? सेल करेगा। तो सेल करेगा फिर तो लोगों का पैसा उसके पास आ गया, तो ये तो उल्टा बोल रहे हो दोस्त। भाई आरबीआई का मोटिव क्या है? लोगों के पास मनी सप्लाई बढ़ाना है। तो लोगों के पास अगर मनी सप्लाई बढ़ाना है मुझे तो क्या करना पड़ेगा? मुझे परचेज करना पड़ेगा, मुझे बाय करनी पड़ेगी गवर्नमेंट सिक्योरिटी। तो ये लिख लो, बाय गवर्नमेंट सिक्योरिटीज। ठीक है, मैं लिंक भी लिखवा देता हूं भाई ताकि आपको याद रहे कि जब आरबीआई गवर्नमेंट सिक्योरिटीज बाय करती है ना, मतलब जब वो बाय करेगी, खरीदेगी, तभी तो पैसा लोगों को देगी ना। तो ये लिख लो बात ये भी कि भाई बाय करने से क्या होता है, तो टू इंक्रीज मनी सप्लाई। तो आरबीआई गवर्नमेंट सिक्योरिटीज बाय क्यों करती है? मनी सप्लाई को बढ़ाने के लिए।
चलो बताओ फिर, जब लोगों के पास पैसा ज़्यादा आएगा, अभी आप सबको दो दो करोड़ रुपए अगर दे दूं मैं, तो इससे क्या हो जाएगा? हाँ, इससे आपकी इनकम बढ़ जाएगी। इससे आपकी क्या बढ़ जाएगी? इनकम बढ़ जाएगी। और अगर आपकी इनकम बढ़ गई तो क्या होगा? डिमांड बढ़ जाएगी, टू इंक्रीज एडी मतलब एग्रीगेट डिमांड। तो समझ आया, याद आया? तो आरबीआई बेसिकली आपको क्यों पैसा देना चाहती है? ताकि आपकी इनकम बढ़ जाए, आपकी डिमांड बढ़ जाए। और इस पॉलिसी को कहते हैं एक्सपेंशनरी मॉनेटरी पॉलिसी। तो आरबीआई अपना लगी हुई है डिमांड बढ़ाने में कि भाई लोगों के पास पैसे पहुंच गए, लोगों की इनकम हो गई, लोग डिमांड ज़्यादा कर रहे हैं। और एक पॉइंट और लिख लो, टू इंक्रीज या टू स्टिमुलेट इकोनॉमिक ग्रोथ। तो आरबीआई भाई साहब लगी हुई है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज खरीदने में, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज खरीदने में। और आरबीआई सोच रही है कि बस अब तो मनी सप्लाई बढ़ता रहेगा, अब तो डिमांड बढ़ती रहेगी, अब तो इकोनॉमी ग्रो होती रहेगी। भाई यहां तक सही होगी बात। अब इसके नीचे आपको लिखना है बड़ा बड़ा बट, परंतु, तो लिखो पहले। तो आरबीआई सोच रही है कि लोग मनी सप्लाई बढ़ा दी है, अब लोग ज़्यादा खरीदेंगे, लोग ज़्यादा इनकम हो गई है, लोग डिमांड ज़्यादा करेंगे, इकोनॉमी ग्रो होती रहेगी, ऐसा आरबीआई सोच रही है। देख रहे हो आरबीआई क्या सोच रही है कि भाई हमने लोगों की मनी सप्लाई बढ़ा दी, ऐसा आरबीआई सोच रही है। बट, अब बट के नीचे लिखना, अब आपकी आंखों से आंसू निकलेंगे। But interest rates are too low, बहुत कम है, interest rates are too low that people do not want to hold bonds and only want to keep liquid cash, and only want to keep liquid cash. लेकिन इंटरेस्ट रेट्स बहुत कम है, बहुत कम है, मतलब आप विश्वास नहीं करोगे। चलो मैं इधर एक बादल में लिख के दिखाता हूं आपको। <clears throat> बॉन्ड पर कितना इंटरेस्ट मिलता है, चलो बताओ, मतलब डिबेंचर पर कितना इंटरेस्ट मिलता है साल का? छह परसेंट या सात आठ परसेंट है ना। तो अगर मान लो मैं लिखूं point two percent per annum, तो क्या आप कोई भी बच्चा किसी ऐसे बॉन्ड में पैसा इन्वेस्ट करोगे, आप में से कोई भी बच्चा, जिसमें आपको साल के सिर्फ पॉइंट टू परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा हो? नहीं करोगे। तो कभी कभी इतने इंटरेस्ट रेट्स कम हो जाते हैं, मतलब इतना इंटरेस्ट रेट टू लो हो जाता है कि कोई भी आदमी बॉन्ड रखना ही नहीं चाहता। Nobody wants to hold bonds, और वो सब क्या रखना चाहते हैं अपने पास? Liquid cash. वो सिर्फ अपने पास क्या रखना चाहते हैं? Liquid cash. तो इस परिस्थिति को लिक्विडिटी ट्रैप कहते हैं कि इकोनॉमी कहां फंस गई? लिक्विडिटी ट्रैप में, कि मतलब इंटरेस्ट रेट इतना कम हो गया, इतना कम हो गया कि कोई भी आदमी बॉन्ड खरीदना ही नहीं चाहता और वो अपने पास पैसा सिर्फ लिक्विड रखना चाहता है। तो इस सिचुएशन को कीन्स ने बोला था लिक्विडिटी ट्रैप। और ये जो मैं बात लिख रहा हूं ना बादल में, ये बिल्कुल प्रैक्टिकल है, आपको भी लिखनी है। ये जापान में अभी सिनेरियो चल रहा है रिसेंट, ये जापान की केस स्टडी है कि जापान में लिख लेना जो टेन ईयर यील्ड है, मतलब उनके यहाँ जो बॉन्ड्स हैं दस साल वाले, उस पर इतना इंटरेस्ट रेट चल रहा है सिर्फ पॉइंट टू परसेंट पर annum, कि आप दस साल के लिए पैसा दो जापान के बॉन्ड में तो आपको हर साल कितना इंटरेस्ट मिलेगा? सिर्फ पॉइंट टू परसेंट। तो कोई भी बॉन्ड खरीदना चाहेगा नहीं। तो ये मतलब प्रैक्टिकल एग्जाम्पल है, तो लिख लेना एग्जाम्पल, ये जापान का एग्जाम्पल है कि उनके टेन ईयर यील्ड यानी कि टेन ईयर का जो बॉन्ड का इंटरेस्ट रेट है वो सिर्फ मतलब point two percent per annum के आसपास चल रहा है। तो नीचे की लाइन कंटिन्यू कर लेते हैं, कंक्लूजन। तो interest rates are too low that people do not want to hold bonds and only want to keep liquid cash, that is that is speculative demand, that is speculative demand becomes, तो becomes के बाद जो लिखूंगा वो होंगे keywords। Speculative demand becomes dash with respect to interest rates. Speculative demand becomes dash with respect to interest rates. और आपसे थोड़ा सा दिमाग लगवा रहा हूं, वो लिक्विडिटी ट्रैप एक बार देखकर आ रहे हैं डायग्राम पे, लिक्विडिटी ट्रैप। तो सबने देख लिया लिक्विडिटी ट्रैप? तो मैं खाली उतना उतना बनाऊंगा डायग्राम, खाली लिक्विडिटी ट्रैप वाला बनाऊंगा। तो लिक्विडिटी ट्रैप में आपका डिमांड कर्व कैसा था? ऐसा था। मैंने सिर्फ कितना हिस्सा बनाया, समझ रहे हो, मैंने पूरा नहीं बनाया, मैंने सिर्फ कितना हिस्सा बनाया डिमांड कर्व का, सिर्फ लिक्विडिटी ट्रैप वाला। तो जो लिक्विडिटी ट्रैप वाला जो हिस्सा बनाया मैंने, पहले तो देखो आप उससे संतुष्ट हो, वो बिल्कुल ऐसे ही था, ठीक है। तो अब जिसको डिमांड चैप्टर याद हो वो बताएगा कि अगर demand curve parallel to X axis है तो इसको क्या बोलेंगे, बताओ शिवांश। इसका मतलब डिमांड क्या हो गई है, इस तरह के डिमांड कर्व का क्या मतलब है कि डिमांड क्या हो गई है, कांस्टेंट। तो ये तो ग्यारहवीं के नर्सरी के बच्चे बोलते हैं कांस्टेंट तो। और कैसा इलास्टिक? परफेक्टली इलास्टिक, क्योंकि जब बिल्कुल पैरेलल टू एक्स एक्सिस होता है तो शायद आप पढ़ोगे भी डिमांड में, तो इसका मतलब है इसकी इलास्टिसिटी इन्फिनिटी होती है, है ना। अगर याद है तो, नहीं याद तो कोई बात नहीं, तो आप लिख लो लेकिन बड़ा बड़ा। तो इसको बोलते हैं परफेक्टली इलास्टिक, इसको बोलते हैं परफेक्टली इलास्टिक। तो यानी कि आपका डिमांड कर्व बिल्कुल परफेक्टली इलास्टिक हो गया है। तो लिक्विडिटी ट्रैप में आपकी डिमांड अब परफेक्टली इलास्टिक हो चुकी है। तो आपको बस अब लिक्विड कैश अपने पास रखना है और आप बॉन्ड में इन्वेस्ट अब नहीं करोगे। तो मतलब ये पूरी बातें थी संपूर्ण जो किसने बोली थी, कीन्स ने। तो क्लियर हो गया खेल। चलो तो बस इसको क्लोज कर लेना। तो अब घर जाके आपको पता ही है इतना अच्छे से रिवाइज करना है सब कुछ, तो वो काम आप होमवर्क में ज़रूर करना है। चलो डन डना डन।